नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सब? सब बढ़िया? गुड। तो जैसे आपने टाइटल में देखा कि मैं बताऊंगी कि आपकी फैमिली में कितने मेंबर हैं और आपके कितने भाई बहन हैं, तो ये सब मैं आज आपको बताने वाली हूँ। तो उसके लिए आपको सिंपल से calculation trick है हमारी math की, वो करनी पड़ेगी। इसके सिर्फ सिंपल से छः स्टेप्स हैं। तो अगर आप इसमें कैलकुलेटर का भी यूज़ कर सकते हो, ऐसे भी कर सकते हो, जैसे आपका मन हो। ठीक है, तो करें हम स्टार्ट। आप भी सोच रहे होगे वैसे कि ऐसे कैसे मतलब पॉसिबल है, तो एक बार ट्राई करके देखने में क्या हर्ज है, एक बार ट्राई करके देखें। तो करें स्टार्ट। तो स्टेप नंबर वन, इसमें जितने भी आपकी फैमिली में मेंबर हैं उसको आप आ, मतलब काउंट कर लीजिए आपकी टोटल कित फैमिली में आपके कितने मेंबर्स हैं। सपोज़ मेरी फैमिली में फाइव मेंबर्स हैं तो मैं फाइव नंबर ले लूँगी। ठीक है, now in step number two, जो भी डिजिट है, जो भी आपके जितने भी family members हैं उसको आप दो से मल्टीप्लाई कीजिए। Multiply your FamilyMemberNumber with two. आपके पास मल्टीप्लिकेशन के बाद जो भी नंबर आया उसको
उसमें आप तीन ऐड कीजिए। Add three in the number.
Clear? Steps carefully follow कीजिएगा। हाँ, नाउ जो भी आपके पास डिजिट नंबर आया है उसको आप फाइव से मल्टीप्लाई कीजिए। Multiply the number by five. Now जो नंबर आया है आपके पास उसमें आपके जितने भी भाई बहन हैं उसमें आप उनकी जो संख्या है, जितने भाई बहन हैं उसको ऐड कीजिए। जैसे मेरे तीन, हम तीन भाई बहन हैं तो मैंने उसमें तीन ऐड किया। अगर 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 कोई अकेला है तो वो ज़ीरो ऐड करेगा उसमें। जो भी आपके पास नंबर आया है उसमें अपनी भाई बहन जितने हैं आप लोग उसको ऐड कीजिए। नाउ लास्ट स्टेप, इसमें आप जो भी आपको ऐड करने के बाद जितना भी नंबर आया है उसमें से आप पंद्रह को सब्ट्रैक्ट कर दीजिए। Subtract my fifteen from the number. Now result time, सब एक्साइटेड? ओके, तो जो भी आपके पास नंबर आया है उसमें जो लास्ट डिजिट है वो तो है आपके भाई बहनों की संख्या, वो आपके brother sister कितने उसकी संख्या, और जो आगे की डिजिट्स हैं वो है आपके family members की। तो सबका सही आया? अगर आप में किसी का कुछ थोड़ा सा गड़बड़ हो रहा है या नहीं क्लियर आ रहा तो आप प्लीज़ ये स्टेप्स दोबारा से फॉलो ट्राई, फॉलो कीजिएगा। तो ट्राई कीजिएगा, ज़रूर आपका हंड्रेड परसेंट सही आएगा। ओके, सो तो मिलते हैं हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक अपना ख्याल रखिए और लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।